अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आम के मौसम के हवाले से Rubina Ansari Kitchen में Mango Custard तैयार कर रही हूँ। सॉस पैन चूल्हे पे रखा हुआ है, इसमें मैं डेढ़ कप दूध डाल रही हूँ। ये टेट्रा पैक full cream दूध है। फ्लेम मैं थोड़ा सा हाई करूँगी। इसमें दो tbsp sugar डाल रही हूँ और इसको थोड़ा सा चलाऊंगी और ये थोड़ा सा पकेगा, चीनी इसमें मेल्ट होगी और गाढ़ा हो जाएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। मैंने एक tbsp mango Custard लिया है और यहाँ क्वार्टर कप दूध अलग से लिया है। जब दूध ये वाला थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो मैं इस कस्टर्ड को दूध में डिज़ोल्व करूँगी। मैंने एक बड़े साइज़ के आम का पल्प बना लिया है जो फ्रिज में रखा है और कुछ चंक काटे हैं, वो पल्प भी मैं अभी लेकर आऊँगी। व्यूवर्स, तकरीबन पाँच मिनट तक मैंने दूध को पकाया है, बहुत अच्छी तरह खौल गया है। अब जो Custard powder मैंने दूध में मिक्स किया था वो मैंने इसमें शामिल कर दिया और मुस्तकिल चला रही हूँ ताकि लम्स ना पड़े। अब मैं इसे दस से बारह मिनट तक चलाऊँगी, ये गाढ़ा हो जाएगा तो फिर मिलते हैं। कस्टर्ड को पकते हुए दस से बारह मिनट हो चुके हैं, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है, कच्चापन दूर हो गया है। अब ये पल्प जो मैंने फ्रिज में रखा था ये और mango chunks ले आई हूँ, दोनों बहुत ज़्यादा chilled हैं। अब मैं इसे थोड़ा सा और पकाऊंगी, फिर फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने रखूँगी। जब कस्टर्ड ठंडा होगा तो फिर हम इसकी असेंबलिंग करेंगे। कस्टर्ड ठंडा हो चुका है। सर्विंग बाउल में मैंने कस्टर्ड की पहली लेयर लगा के स्मूथ कर दी थी और अब इस पे मैं मैंगो पल्प डाल के स्मूथ कर रही हूँ। अब इस लेयर के ऊपर मैं मैंगो चंक डालूंगी जो कि बहुत ज़्यादा ठंडे हैं, तकरीबन फ्रीज़ होने के करीब थे। इनको मैं अच्छी तरह से डालकर बहुत ज़्यादा मिकदार में इसके ऊपर फिर से कस्टर्ड की लेयर डालूंगी और इसको अच्छी तरह से स्मूथ कर दूंगी। अब सबसे ऊपर की लेयर पर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डेकोरेट कर लीजिए। मैंने थोड़ा सा पल्प और चंक लगा दिए हैं इस तरह से और इसे अच्छी तरह से सजा रही हूँ ताकि बच्चों को अट्रैक्ट करे। तो मिलते हैं प्रेजेंटेशन पर।
व्यूअर्स, ये मैंने आपके लिए और ख़ास तौर पे बच्चों के लिए Mango Custard तैयार कर दिया है। जब तक आमों का मौसम है ये रेसिपी ज़रूर बनाइए और बच्चों को पेश कीजिए, बहुत खुश होंगे। इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।